नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट डॉक्टर Y Rakhi. सबसे पहले नववर्ष विक्रम संवत 2081 की हार्दिक शुभकामनाएं, नवरात्रों की हार्दिक शुभकामनाएं। मंगल और शनि की ये युक्ति बड़ी सारी तकलीफें लेके आने वाला है, लेकिन हम हैं तो क्या गम है। मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही खास चीज़। नवरात्रों में अपने हाथों से एक मैनिफेस्ट कर कर एक जादुई दुनिया का नंबर और एक भोजपत्र बनाया। ये भोजपत्र पैक है और इसमें गुप्त नवरात्रों में किए गए चावल मैंने इसके अंदर डाले हैं। ये चावल आपकी लाइफ को सक्सेस करेंगे। इस पर एक मैनिफेस्ट नंबर लिखा है। बस इसे आपको अपने लैपटॉप बैग में, अपने पर्स में, अपनी तिजोरी में, अपने बच्चों के बैग में, अपने स्कूल बैग में, अपनी गाड़ी में डालकर भूल जाना है। ये नंबर आपकी चारों तरफ से रक्षा करेगा, कोई एक्सीडेंट नहीं होने देगा और कुछ भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। यूं ही नहीं झुकती दुनिया तेरे दर पर, तकदीरें बनती हैं मैया तेरे दर पर। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं आज आपसे अपने इस वीडियो के अंदर दूसरे नवरात्रि की बात करूंगी। सबसे पहले नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट डॉक्टर Y Rakhi. आपका स्वागत अभिनंदन करती हूं आपके, मेरे और माता रानी के इस खूबसूरत से प्यारे से यूट्यूब चैनल पर। कैसा है मेरा ये संसार? आप दीन दुगनी रात चौगनी तरक्की करें, जीवन में हर चीज़ आपको प्राप्त हो, लाइफ में आपको कभी किसी चीज़ की कोई कमी ना रहे। सक्सेस आप दीन दुगनी रात चौगनी पाएं, आप जो चाहें वो आपको मिल जाए। लेकिन कार्यक्रम की शुरुआत हमेशा की तरह बिलीव इन कर्मा। आप लाइफ में ना आगे बढ़ना चाहते हैं तो एक बात हमेशा याद रखना कि ये जो टाइम होते हैं ना, इस टाइम पर धरती पर अलौकिक शक्तियां होती हैं, दैविक शक्तियां होती हैं और सिर्फ घर के अंदर एक जोत दिया जलाने से हमें सब कुछ प्राप्त हो सकता है। लेकिन हम करते क्या हैं, हम नवरात्रों को यूं ही जाने देते हैं। मैनिफेस्ट करने का सबसे बेहतरीन टाइम सिर्फ और सिर्फ पूजा पाठ, अर्चना, आराधना ना कर कर माँ के समक्ष एक दिया जलाकर मैनिफेस्ट करें अपनी कामनाओं को, तो आप सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। घर का माहौल अच्छा रखें। मैं आपको बता दूं, विक्रम संवत 2081 चल रहा है, 10 अप्रैल है और आज माँ का दूसरा नवरात्र है। नक्षत्र भरणी है और ब्रह्म का अर्थ होता है तप, चरणी का अर्थ होता है करने वाली, ब्रह्मचारिणी, ब्रह्म का आचरण करने वाली। शंकर जी को पति के रूप में प्राप्त करने के लिए माँ ने घोर तपस्या का की थी, तभी इन्हें ब्रह्मचारिणी के रूप में माना गया था। तप, तप चारणी भी इन्हें कहा जाता है, ब्रह्मचारिणी के नाम से भी इन्हें पुकारा जाता है। और कहते हैं कठिन समय पर अगर आप फंसे हो और माँ के चरणों में जाके गिर जाएं तो माँ जानते हैं कि कोई भी तपस्या कैसे की जाती है। खार खासकर स्टूडेंट्स के लिए ब्रह्मचारिणी की पूजा बेहद खास होती है। माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा अगर स्टूडेंट्स करें तो वो अपने लक्ष्य को प्राप्त जरूर करते हैं और परेशानियां उनको कभी घेर नहीं पाती।
माता का स्वरूप बहुत खूबसूरत है। माता एक हाथ में जपमाला लिए हुए है और दूसरे हाथ में कमल धारण किए हुए है। तो माँ को कमल के पुष्प अर्पण करें और आज माँ को जो भी कमल गट्टे की माला या रुद्राक्ष की माला, जप माला अर्पण करता है और अपनी कोई भी विश बोलता है तो माँ शत प्रतिशत उसकी वो मनोकामना पूर्ण करती है। अपने में जीवन में अगर आप तरक्की पाना चाहते हैं तो कमल गट्टे की माला माँ को अर्पण जरूर करें। कमल गट्टे माँ को भेंट स्वरूप जरूर दें। कमल के पुष्प माँ को अर्पण जरूर करें। विद्यार्थियों को आज के दिन माँ की पूजा जरूर करनी चाहिए। माता को सफेद रंग अत्यधिक प्रिय है। माता को फूल कमल के अर्पण करें, बहुत अच्छा रहेगा। गुड़हल का फूल अर्पण करें, गुलाब के फूल अर्पण करें। भोग में मक, माँ को मिश्री शक्कर का भोग लगाएं। आरती जरूर करें। माँ को पिस्ते का भोग लगाना बहुत उत्तम रहता है और वो पिस्ता स्वयं भी खाएं और उन्हें भी बांटें। मिठाई पिस्ते वाली माँ को अगर भोग लगाएं, माँ बहुत प्रसन्न होती है। ओम ब्रह्मचारिणी देवी नमः का जाप करना बहुत अच्छा होता है। एक हजार वर्ष तक केवल फल और फूल खाकर भगवान की पूजा करने वाली और सौ वर्ष तक धरती पर रहने वाली, तीन हजार वर्ष तक बेल के पत्ते खाकर फिर माँ ने बेल पत्र खाना भी छोड़ दिया, निराहार रहने लगी और पत्तों को खाना छोड़ने की वजह से देवी का एक नाम अपर्णा भी कहलाता है। मतलब कितनी तपस्या। अगर आप भी अपने कार्य क्षेत्र में बहुत तपस्या कर रहे हैं, बहुत परेशान हैं और लाख कोशिश के बाद आपको नौकरी नहीं मिल रही, तो माता रानी आज आपकी किस्मत खोल सकती है। पुरुषों से तो कहूंगी माँ के मंदिर में जाके दंडवत प्रणाम करें और नाक रगड़ कर बोले हमारी ये इच्छा है, हम बहुत ज़्यादा परेशान हैं। माता को आज बेल के पत्र अर्पण जरूर करें। माता को सिंदूर अर्पण जरूर करें। माँ को त्रिशूल अर्पण जरूर करें। आज आप पेड़ पौधों की सेवा जरूर करें। माँ को पंचमेवा अर्पण जरूर करें। माता को पांच तरह के फल अर्पण जरूर करें। माता को पांच पुष्प अर्पण जरूर करें और अगर सफेद रंग के, लाल रंग के पुष्प सफेद रंग के कपड़े में लपेट कर अपनी इच्छा को बोलकर माँ को अर्पण किए जाएं तो आपकी हर मनोकामना पूर्ण हो सकती है। माता को बहुत ज्यादा प्रिय है कन्याएं, तो कन्याओं की सेवा जरूर करें। लड़कियों को आज हेयर क्लिप, हेयर बालों में लगाने की कोई चीज जरूर दें। माता के साथ साथ आज आपको गौ माता की भी सेवा करनी है, अपनी माता की भी सेवा आपको जरूर करनी है। और विक्रम संवत का दिन है, माता का खास दिन है। और मैं आपको बता दूं कि बुधवार का दिन है, गणेश जी की पूजा माँ के साथ करना बहुत उत्तम रहेगा। आज अपने वजन के बराबर हरा चारा अगर गौशाला में जाकर आप दान करते हैं तो बहुत उत्तम रहेगा। आज अगर स्टूडेंट्स माँ के सामने संकल्प लेते हैं कि अपनी पढ़ाई, अपनी आईएएस की तैयारी के लिए या अपने किसी खास कंपटीशन एग्जाम्स के लिए या टेंथ और ट्वेल्थ के एग्जाम के लिए वो बहुत अच्छा रिजल्ट लाने के लिए माँ की पूजा आराधना करेंगे, माँ के दर्शन करेंगे और कमल गट्टे की माला पर बच्चे गायत्री मंत्र का जाप करना शुरू करें सूरज के सामने खड़े होकर। इससे उनका सूरज तो अच्छा होगा ही होगा और साथ में ब्रह्मचारिणी माँ का आशीर्वाद मिलेगा। जीवन में शत प्रतिशत रिजल्ट्स मिलेंगे, जो आप चाहेंगे वो आपके पास दौड़ कर आएगा। लेकिन इतना हम करते कहाँ हैं, हम लाइफ को बहुत आसान ले लेते हैं और निग्नेट निग्नेट करने लगते हैं। मैं आपको बता दूं, इस साल का राजा जो है वो मंगल है। अगर आपकी Brahmacharani को आपने प्रसन्न कर दिया, आज अपने घर में तेज तेज आपने घंटियां बजाई, तेज तेज शंख बजाया, माँ की आरती जरूर करी, छोटी छोटी नौ कन्याओं के बीच में आपने मेवा या मेवे से बनी हुई मिठाइयों को बांटा और बच्चों को खिलाया जिसमें पिस्ता हो, तो माँ आपकी हर मनोकामना को पूर्ण करेगी और लाइफ में आपको शत प्रतिशत रिजल्ट मिलेंगे। इसमें आज माँ को इलायची अर्पण जरूर करें, खुद भी खाएं और हो सके तो माँ को चुन्नी अर्पण करें, इससे भी आपको लाभ जरूर होगा। मैं DR.Y RAKHI आपको बता रही हूँ, विक्रम संवत 2081 माँ के चैत्र मास के नवरात्रे शुरू हो गए हैं और माँ का आज दूसरा नवरात्रा है। इसका आपको काफी लाभ होगा और लाइफ में आपको सक्सेस मिलनी शुरू हो जाएगी। अगर आप लाइफ में सक्सेस पाना चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं तो दूसरे नवरात्रे वाले दिन माँ को चुन्नी, नारियल अर्पण जरूर करें। अपने घर में कीर्तन करें। कहते हैं जो इसके सामने नाच लिया उसे फिर किसी और के आगे नाचने की जरूरत नहीं पड़ती। और मैं आपके साथ अपने 2 मिनट के उपाय भी शेयर करूंगी, जहां पर आपको पता चलेगा कि माँ दुर्गा भवानी को आज प्रसन्न और खुश कैसे करना है। बहुत आसान और सरल तरीके से माँ की पूजा करनी है, रामायण का आज पाठ करना है और गणपति शीश अथर्व का पाठ अगर आज से आप करना शुरू करेंगे तो गणपति की भी असीम कृपा आप पर बनेगी। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।